दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 12 जनवरी की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में मोहम्मद शमी सहित कितने खिलाड़ियों को अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में किसे रक्षा मंत्रालय में महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा समीर कुमार सिन्हा जी को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में बसवराजू एस को किस राज्य के मुख्यमंत्री का सचिव नियुक्त किया गया है? तो प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा <clears throat> छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के वर्ल्ड कप विजेता फुटबॉल खिलाड़ी मारियो जगालो का निधन हुआ है? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा ब्राजील के खिलाड़ी का, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में किस देश ने कम आ, कमल हो गए कमल के आकार का सैटेलाइट आइंस्टीन प्रोब लॉन्च किया? तो किस देश ने किया दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चाइना ने, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस वर्ष भारत पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की मेजबानी करेगा? प्यारे दोस्तों, पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर 2024 हो जाएगा, यानी कि A is the right answer. आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये की। इस PDF के अंदर आपको ऑल सब्जेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। और इस PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है और हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करने पर भी मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एआई ओडिसी को लॉन्च किया है?
छठे क्वेश्चन का राइट आंसर माइक्रोसॉफ्ट हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. Question number सात है, हाल ही में किस बैंक ने सरकारी कर्मचारियों के लिए सम्मान रुपए क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो राइट आंसर रहेगा इंडसइंड बैंक ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 कहाँ हुआ है? फरीदाबाद में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि रहे हैं? तो राइट आंसर यूएई के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में किसे तेंजिंग नोर्गे पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो सविता कंसवाल को दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के चांगी हवाई अड्डे को विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला है? सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करिएगा। सुबह साढ़े छः बजे ये वीडियो रेगुलर आती है only top study YouTube channel पर, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर रहेगा सिंगापुर, यानी कि C is the right answer. बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा विकसित असॉल्ट राइफल उग्र सॉरी उग्रम को लॉन्च किया गया है? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा डीआरडीओ द्वारा, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने कहाँ स्वदेशी दृष्टि टेन यूएवी का अनावरण किया है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर दोस्तों हैदराबाद हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. Question number fourteen है, हाल ही में राशिद खान का निधन हुआ है, वे कौन थे? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा संगीतकार, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा फोर्टीन क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में आईआईटी मद्रास का एक नया कैंपस किस देश में खुलेगा?
तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों रहेगा श्रीलंका, यानी कि option A is the right answer. सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने किस देश में संसदीय चुनाव जीता है? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? भूटान, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही उत्तर। सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में हेनले एंड पार्टनर्स द्वारा जारी सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट की सूची में भारत कौन से स्थान पर रहा है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा अस्सीवें स्थान पर, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर एटीन है, हाल ही में स्काई टेक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट 2023 में किसे विश्व का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट चुना गया है? तो स्काई टेक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट 2023 में किसे विश्व का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट चुना गया है? तो right answer is Changi international airport, B right answer हो जाएगा। हाल ही में किस बैंक ने सरकारी कर्मचारियों के लिए सम्मान रुपए क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो इंडसइंड बैंक राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? नासिक में, यानी कि C is the right answer. देखिए ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, कौन किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? इसके लिए मैं पाँच सेकंड का समय देता हूँ, जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों। कौन किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? बिल्कुल देखिए राष्ट्रपति जी किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं, यानी कि right answer is option A. यह आपको याद रखना है। और प्यारे दोस्तों कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में a democracy in retreat revisiting the ends of power नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो right answer is Ashwani Kumar ने, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा कल के होमवर्क का आंसर।
अब देखिए, अगर आप लोगों ने अभी तक मास्टर PDF नहीं ली है तो मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करोगे तो यहाँ से भी मिल जाएगा। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की ये PDF आपको इसमें सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं, कंप्लीट पूरा सिलेबस मिल जाता है। ठीक है, ये PDF आपके पास लाइफ टाइम रहेगी, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और व्हाट्सएप नंबर दोनों पे मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करना है, वन सेवेंटी रुपीज़ का पेमेंट करना है, डायरेक्टली PDF आपके पास पहुंच जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।